नमस्कार, मैं हूं दीपक शर्मा और आप देख रहे हैं Big News Banka की बड़ी खबरों के बुलेटिन में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं खबरों की ओर। banka जिले के amarpur प्रखंड कार्यालय परिसर में अनुमंडल पदाधिकारी के निर्देशानुसार वीडियो राकेश कुमार एवं सीओ स्वाति कृष्णा की अध्यक्षता में क्षेत्र के स्थित कब्रिस्तान की घेराबंदी को लेकर एक बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में मुख्य रूप से अल्पसंख्यक समुदाय के इमाम व प्रबुद्धजन उपस्थित थे। बैठक में उपस्थित इमाम व मुस्लिम समुदाय के लोगों द्वारा बताया गया कि अधिकांश कब्रिस्तान में पेयजल एवं शेड की व्यवस्था नहीं है, जिस कारण जनाजा व मैयत में आए लोगों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। उपस्थित लोगों ने बताया कि पैकार टोला, दिग्घी पोखर, शोभानपुर, महगामा, बनहारा, खंजरपुर, लक्ष्मीपुर, हसनपुर, डुमरामा गांव में स्थित कब्रिस्तानों की घेराबंदी नहीं किया गया है। मौके पर बीडीओ ने उपस्थित लोगों को आश्वासन देते हुए कहा कि जल्द ही सभी कब्रिस्तान की घेराबंदी कर दिया जाएगा। मौके पर बीडीओ ने उपस्थित सभी लोगों से वैक्सीन लेने की अपील करते हुए आम लोगों को वैक्सीन लेने के लिए जागरूक किया। बैठक में मोहम्मद कमरुल इस्लाम, मोहम्मद अली रजा अंसारी, मोहम्मद खुर्शीद, मोहम्मद हसनैन, रुस्तम मंसूरी, मोहम्मद आलम अंसारी, मोहम्मद असगर अली, मोहम्मद हनीफ, मोहम्मद तैयब, मोहम्मद सराफत समेत प्रखंड क्षेत्र के इमाम एवं मुस्लिम समुदाय के लोग उपस्थित थे। banka जिले के Dhoraiya थाना क्षेत्र अंतर्गत Dhoraiya सनौला मुख्य मार्ग एस एच एटी फोर पर मिर्चनी पुल के समीप शुक्रवार को सड़क दुर्घटना में घायल हुई रब्बीडी गांव निवासी मोहम्मद मुबारक अंसारी की पत्नी 40 वर्षीय सलीना खातून की उपचार के दौरान मौत हो गई। हादसे के बाद से मृतका के परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। पुलिस ने मामले में अज्ञात ऑटो वाहन चालक के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर जांच पड़ताल शुरू कर दी है। Dhoraiya थाना क्षेत्र के रबडी गांव निवासी मोहम्मद मुबारक की पत्नी सलीना खातून गत 9 जुलाई को रबीडी गांव से ऑटो पर सवार होकर डॉक्टर को दिखाने के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र Dhoraiya आई थी। मिली जानकारी के अनुसार बताया गया कि महिला डॉक्टर को दिखाकर पैदल चलकर Dhoraiya सनौला बस स्टैंड की तरफ आ रही थी। इसी दौरान Dhoraiya क्षेत्र स्थित मिर्चनी पुल के समीप पहुंचे तो एक अज्ञात अनियंत्रित ऑटो वाहन ने टक्कर मार दी। हादसे में महिला गंभीर रूप से जख्मी हो गई। इसके बाद जिस ऑटो से महिला को धक्का लगा उसी ऑटो से महिला को जख्मी अवस्था में ऑटो पर सवार कर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र Dhoraiya पहुंचाया। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाकर चालक ऑटो लेकर फरार हो गया। प्राथमिकी उपचार करने के बाद चिकित्सक डॉक्टर आफ्ताब आलम ने स्थिति को गंभीर देखते हुए महिला को मायागंज भागलपुर रेफर कर दिया। बताया गया कि भागलपुर मायागंज में उपचार के दौरान महिला की मौत हो गई। हादसे के बाद से ही मृतका के परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। सूचना मिलते ही Dhoraiya पुलिस मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल में जुट गई। Police sub inspector Murshid Khan ने बताया कि आवेदन के आधार पर अज्ञात वाहन चालक के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर जांच पड़ताल की जा रही है। जल्द ही वाहन चालक की शिनाख्त कर गिरफ्तारी कर ली जाएगी। खबर लिखे जाने तक Dhoraiya पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
वो यहाँ से मायागंज रेफर किया तो ले गया, तो रास्ता में कुछ नहीं हुआ।
हम्म।
वहाँ दो इंजेक्शन लगाया और सलाइन टंगा, दो बूंदे चार बूंदे गिरा, उसके बाद डेथ हो गया।
banka जिला के Rajoun थाना क्षेत्र अंतर्गत दामोदरपुर गांव में बिजली की करंट की चपेट में आने से 9 वर्षीय बालक मूर्छित हो गया। आनन फानन में बच्चे के परिजनों ने बालक को उपचार के लिए amarpur स्थित रेफरल अस्पताल लेकर आए, जहां अस्पताल में प्रभारी डॉक्टर विनोद कुमार ने बालक को देखते ही मृत घोषित कर दिया। मृतक नंदलाल मंडल का 9 वर्षीय पुत्र सागर कुमार बताया गया। अस्पताल परिसर में मृत बालक के परिजनों ने बताया कि घर में टेबल पंखा बच्चे के ऊपर गिर गया और बच्चा करंट की चपेट में आकर मूर्छित हो गया। आनन फानन में घर की बिजली काटकर बच्चे को उपचार के लिए amarpur अस्पताल लेकर आए, जहां डॉक्टरों ने बालक को मृत घोषित कर दिया। बच्चे की मौत की सूचना मिलने पर मौजूद बच्चे की मां एवं अन्य परिजनों का रो रो कर बुरा हाल हो गया है। मृत बालक के परिजनों का करुण रुदन देखकर अस्पताल परिसर में मौजूद लोगों की भी आंखें नम हो गई थी। मौके पर मौजूद बच्चे के परिजनों ने बताया कि मृतक दो भाइयों में छोटा था। बड़ा भाई शिवम कुमार की उम्र 13 वर्ष है और वह गांव के ही स्कूल में पढ़ाई करता था, जबकि दोनों बच्चों की उज्जवल भविष्य के लिए दोनों बच्चों के पिता नंदलाल मंडल दिल्ली में रहकर मजदूरी करते थे। लॉकडाउन में ही इनके पिता गांव आया था। घटना के बाद मृतक बच्चे के परिजनों में कोहराम मची हुई है।
बच्चा चौकी पे बैठ के देख रहा था, टेबल फैन सामने चल रहा था, टेबल फैन को पैर उर चलाया और गिर गया टेबल फैन उस पर। अच्छा। उसके बाद जब हम लोग बाहर में थे, जब तक अंदर आए तो आवाज़ नहीं हुआ, तो हम लोग थोड़ा दो चार मिनट के बाद ही आए, तो जब तक देखे तो बेहोश पड़ा हुआ था, बेहोश पड़ा था। तो जब वो तार उर खोल के भी गए तो उठाए तो फिर उसको सांस नहीं।
तो अब तक के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।